नमस्कार दोस्तों, दरभंगा रॉक्स में आपका स्वागत है। दरभंगा एयरपोर्ट को इंटरनेशनल बनाने की मुहिम में लगातार कदम बढ़ते जा रहे हैं। दरभंगा एयरपोर्ट पर सांसद की सबसे बड़ी मुलाकात हुई है दोस्तों। दरभंगा रॉक्स जो आपका चैनल है उसकी मुहिम का असर दिखाई दे रहा है। हमने एक महीने पहले पूछा था, विस्तार की रुकी रफ्तार, राजनाथ से मिलो सरकार। दरभंगा एयरपोर्ट के लिए राजनाथ सिंह से मिलिए गोपाल जी ठाकुर। एक महीना पहले जो हमने मुहिम शुरू की थी उसका असर अब दिखाई दे रहा है और राजनाथ सिंह से सांसद गोपाल जी ठाकुर ने मुलाकात की है दिल्ली में और ये तस्वीर शेयर की है गोपाल जी ठाकुर ने और लिखा है कि उन्होंने दरभंगा एयरपोर्ट को इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनाने के लिए राजनाथ सिंह से रक्षा मंत्री से मुलाकात की है। दरभंगा एयरपोर्ट से संबंधित तमाम तरह की समस्याओं को, को लेकर के उन्होंने चिट्ठी लिखी है, विस्तार से उनसे बात की है। दरभंगा एयरपोर्ट के निमित्त एयरफोर्स स्टेशन व रक्षा विभाग से संबंधित विषयों पर चर्चा की है। खास करके इकतीस एकड़ ज़मीन अधिग्रहण प्रक्रिया में एयरफोर्स स्टेशन द्वारा पूर्ण सहयोग देने का आग्रह किया है। तो बड़ी चीज़ बताई है गोपाल जी ठाकुर ने। उन्होंने तीन चीज़ का सबसे ज़्यादा उसमें मांग रखी है, जिसमें इकतीस एकड़ ज़मीन जो है वो उसका जल्द से जल्द ट्रांसफ़र किया जाए। इसके साथ साथ नाइट लैंडिंग फैसिलिटी के लिए जो भी सुविधाएं वो मुहैया कराई जाए। साथ के साथ जो चौबीसों घंटे यहाँ से विमान शुरू हो, इसके लिए उन्होंने कोशिश की है। और गोपाल जी ठाकुर ने चिट्ठी में साफ साफ लिखा है, आदरणीय श्री राजनाथ सिंह, माननीय रक्षा मंत्री भारत सरकार, जो उन्होंने लिखा है उसमें पहला लेटर है इकतीस एकड़ ज़मीन को लेकर। इस लेटर में गोपाल जी ठाकुर ने लिखा है कि एयरफोर्स के लिए इकतीस एकड़ ज़मीन का अधिग्रहण किया जाना अति आवश्यक है, जिसमें एयरफोर्स स्टेशन दरभंगा का अनुमोदन जरूरी है। इस अधिग्रहण की प्रक्रिया के लिए बिहार सरकार द्वारा एयरफोर्स स्टेशन को इकतीस एकड़ ज़मीन दिया जाएगा और तत्पश्चात एयरफोर्स स्टेशन दरभंगा को अपनी ज़मीन इकतीस एकड़ देगा एयरपोर्ट बनाने के लिए और यह हस्तांतरण होगा। इस प्रक्रिया में एयरफोर्स स्टेशन दरभंगा द्वारा अनुमोदन अनुमोदन नहीं दिए जाने के कारण ज़मीन हस्तांतरण की प्रक्रिया में विलंब हो रहा है। और इस तरह से उन्होंने इकतीस एकड़ ज़मीन को अहम बताया है जो है स्थायी टर्मिनल के लिए, जो रक्षा मंत्रालय के अनुमोदन की वजह से अटका हुआ है। बिहार सरकार तैयार है, पैसा भी इसमें आवंटित कर दिया गया है, लेकिन बावजूद इसके ये प्रक्रिया विलंब हो गई है क्योंकि रक्षा मंत्रालय से अब तक इसको एनओसी नहीं मिला। तो उन्होंने जो है दूसरा लेटर भी लिखा है, तीसरा लेटर भी लिखा है, तीन तीन लेटर लिखे हैं और ये सही जगह पर उन्होंने ये मुलाकात की है क्योंकि सारा मामला रक्षा मंत्रालय में फंसा हुआ है। तो ये दूसरा लेटर है। दूसरे लेटर में उनका विषय है दरभंगा एयरपोर्ट पर चौबीसों घंटे आवागमन में सुविधा उपलब्ध कराने के लिए एटीसी वॉच आवर बढ़ाने के संबंध में लिखा है उन्होंने। एटीसी दोस्तों वो होता है air traffic control watch hour होता है, क्योंकि यहाँ पर जो सुबह साढ़े सात बजे से शाम सूर्यास्त से दस मिनट पहले तक, तीस मिनट पहले तक होता है, इसलिए। और इन्होंने लिखा है कि ग्यारह जनवरी से दरभंगा अहमदाबाद, अठारह जनवरी से दरभंगा हैदराबाद और पुणे के लिए तीन फ्लाइट शुरू होने वाली है। इसको लेकर विमान की संख्या बढ़ बढ़ रही है और आगे भी बढ़ेगी, इसलिए ज़रूरत है वॉच आवर बढ़ाने की, क्योंकि वॉच आवर बढ़ेगा तभी शाम में या रात में जो है किसी भी वक्त जो है वो फ़्लाइट टेक ऑफ लैंडिंग कर सकती है। तो इस तरीके से चौबीसों घंटे। तीसरा लेटर उन्होंने लिखा है, विषय है नवनिर्मित दरभंगा एयरपोर्ट के रनवे पर अप्रोच लाइट लगाने हेतु एयरफोर्स को जो है ये एनओसी दिया जाए। तो ये एयरफोर्स से एनओसी मिला मिलेगा, इसके लिए उन्होंने मांग की है। और निकट भविष्य में दरभंगा की से संख्या बढ़ेगी विमानों की, इसलिए ये ज़रूरी है कि एयरफोर्स पर जो है लाइटिंग की सिस्टम या जो भी लैंडिंग सिस्टम है वो उस पर पर्याप्त रूप से दिया जाए। तो बहुत विस्तार से उन्होंने ये लेटर लिखा है, तीन तीन लेटर लिखा है। चौबीस घंटे विमान परिचालन चाहते हैं सांसद गोपाल जी ठाकुर, और इसको अस्थायी टर्मिनल जो अहम मुद्दा है उसको उठाया है उन्होंने। इकतीस एकड़ ज़मीन के मुद्दे को उठाया और लगातार सांसद जो है वो इसको लेकर प्रयास कर रहे हैं। अभी पिछले दिनों ही वो हरदीप सिंह पुरी से मिले थे और हरदीप सिंह पुरी से शायद ये जिक्र हुआ होगा कि ये मामला रक्षा मंत्रालय से है, तो रक्षा मंत्रालय से भी पूरी तैयारी करके आए थे और उन्होंने रक्षा मंत्रालय में भी रक्षा मंत्री से मुलाकात की है। और रक्षा मंत्री, अब उम्मीद यह है कि रक्षा मंत्री उनकी बात का संज्ञान लेंगे और लगातार सांसद गोपाल जी ठाकुर इस मुद्दे पर सक्रिय हैं और दरभंगा एयरपोर्ट को के विस्तार को लेकर के वो अपनी बात आगे रख रहे हैं। दिल्ली में तमाम संबंधित मंत्रालय मंत्रियों से मिल रहे हैं, ये बड़ी अच्छी बात है और आने वाले दिनों में हो सकता है इसका असर भी देखने को मिले। तो दोस्तों, लगातार हम भी Darbhanga Rocks भी इस मुहिम में शामिल है। दरभंगा एयरपोर्ट को के विस्तार और अंतर्राष्ट्रीय इसको स्वरूप देने के लिए हमारी कोशिश, आपका चैनल आगे आ, आ, आगे भी काम करता रहेगा। तो दोस्तों, ये वीडियो कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे, आप देखते रहिए Darbhanga Rocks और हमारा सहयोग bihar on spot भी। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।